नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपका स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ दिग्गज एक रिलायंस ग्रुप के एक शेयर के बारे में। देखिए, रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के नाम आते ही सबके चेहरे में उसी एक्सप्रेशन आ जाता है कि रिलायंस इंडस्ट्रीज से जुड़े हुए मतलब कंपनी ज़बरदस्त होगा। देखिए, बहुत सारे कंपनीज है जो रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के साथ जुड़े हुए हैं, मगर अभी भी उस कंपनी का परफॉर्मेंस बहुत बहुत ज़्यादा ख़राब है। क्यों बता रहा हूँ, अभी मैं आपको प्रूव करूंगा। साथ ही साथ जितने सारे दोस्तों ने इस कंपनी के ऊपर निवेश करके रखे हैं उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है वीडियो। तो वीडियो को पूरा देखिए और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको daily basis stock market information और अपडेट चाहिए तो इस चैनल में बने रहिए। तो चलो फटाफट देख लेते हैं आज के स्टॉक के बारे में। देखिए, सबसे पहले मैं Nifty का मीडिया सेक्टर के ऊपर आ चुका हूँ, मतलब मीडिया इंडेक्स के ऊपर आ चुका हूँ। तो जितने सारे मीडिया सेक्टर से बिलोंग करने वाला कंपनीज है उनमें देखिए सारे के सारे कंपनी के साथ इस कंपनी को कंपैरिजन करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा खराब परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। क्योंकि सबसे पहले मैं आपको बता चुका हूँ कंपनी रिलायंस के साथ जुड़े हुए हैं, तो फिर भी इस कंपनी का परफॉर्मेंस आप देखेंगे। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ। TV 18 जो है, जो डायरेक्ट है, तो TV 18 के बारे में आज बात करूंगा। तो आप देख सकते हैं कंपनी का प्राइस रेंज आज के दिन का जो प्राइस रेंज था वो सिक्सटी फाइव रुपीज़ था। तो यहाँ पे कंपनी ने आज के दिन करीबन दो परसेंट तक गिरावट हुआ है। देखिए, आज के आज के दिन मार्केट में Nifty, Sensex, बैंक Nifty सारे के सारे दो परसेंट तक गिरे। तो इसके पीछे जो रीज़न है, यहाँ पे मैं वो रीज़न नहीं बात करने वाला हूँ। यहाँ पे मैं TV 18 के बारे में बात करने वाला हूँ, क्योंकि कंपनी का जो परफॉर्मेंस है फिफ्टी टू का जो हाई है, इसका देखा जाए फिफ्टी टू का हाई के नज़दीकी है सिक्सटी सेवन और अभी चल रहा है सिक्सटी फाइव, इसका लो था ट्वेंटी सिक्स। तो फिलहाल देखा जाए कंपनी आपका फंड एक साल के अंदर डबल से भी ज़्यादा कर चुके हैं। तो फिर भी क्या इस कंपनी के ऊपर निवेश करना चाहिए, उसी के बारे में बात करूंगा। तो, तो चलो एक एक करके सारे डिटेल्स आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले कंपनी का चार्ट पैटर्न। तो आज के दिन का चार्ट पैटर्न ओपन कर दूं तो आप देख सकते हैं एक्चुअली कंपनी का नाम है TV 18, न्यूज़ कंपनी है TV 18, आप सभी जानते हैं। और इस कंपनी का आ, जो देखा जाए आज के दिन का जो परफॉर्मेंस है वो टू परसेंट तक आपको गिरावट देखने को मिला। पाँच दिन का चार्ट पैटर्न ओपन कर दूं तो पाँच दिन में बहुत शानदार रिटर्न आपको दिया, करीबन आठ परसेंट तक, और एक मंथ में तो थर्टी सिक्स परसेंट तक रिटर्न, मतलब कितना शानदार यहाँ पर रैली देखने को मिला। उसके बाद सिक्स मंथ के चार्ट पर ओपन कर दो, सिक्स मंथ में तो सिक्सटी टू परसेंट तक रिटर्न, बहुत शानदार तेजी, अच्छा है। एक साल के बात करूँ तो एक साल में आपका फंड डबल कर चुके हैं, वन हंड्रेड सेवन परसेंट का रिटर्न, शानदार यहाँ पे आपको परफॉर्मेंस देखने को मिला। तो क्या अभी इस कंपनी के ऊपर बना रहना चाहिए? इतना टाइम तक तो ठीक ठीक था, मतलब एक साल के नज, मतलब एक दिन से एक साल तक मैं कंपैरिजन करूँ तो ठीक ठाक परफॉर्मेंस था। अभी परफॉर्मेंस थोड़ा सा ख़राब देखने को मिलेगा। पाँच साल के चार्ट पैटर्न में देखिए 53%, ये भी ठीक है, चलो मान लेता हूँ। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न ओपन कर देंगे तो आपका कुछ नज़रिया चेंज हो जाएगा। जो कंपनी 200 में चलता था अभी वो अभी फिलहाल के लिए 63 में चल रहा है और इसका जो लो हुआ था, जो लो हुआ था करीबन 13 टू 14 रुपीज़ तक लो हुआ था। तो इस तरीके से गिरावट के पीछे जो कारण है, पहली तो बात एक न्यूज कंपनी है, तो अभी फ़िलहाल के लिए बहुत बहुत सारा कॉम्पिटिटर न्यूज़ चैनल के माध्यम से खुद को बिजनेस को ग्रोथ कर रहा है। तो न्यूज़ चैनल के आप देख सकते हैं TV 18 जो है वो उसके देखिए C N B C T V eighteen, C N B C Awaaz, C N B C T V eighteen premium H D, तो इस तरीके से कुछ चैनल आपको देखने को मिलेगा। मगर मुझे नहीं लगता अभी फ़िलहाल के लिए ज़्यादातर लोग न्यूज़ देखते हैं और न्यूज़ देखते भी होंगे तो इस कंपनी के ऊपर कितना न्यूज़ देखते हैं मुझे तो पता नहीं। और अ, मैं तो कब मैं तो कभी नहीं देखा, सिर्फ चैनल के नाम ही जानता हूँ और कंपनी का नाम जानता हूँ, कंपनी के ऊपर स्टडी कर रहा हूँ, मगर मैं उस कंपनी के ऊपर न्यूज़ कभी नहीं देखता। तो देखिए कंपनी पहले बता चुका हूँ रिलायंस इंडस्ट्रीज से जुड़े हुए कंपनी है, तो इसका मतलब ये नहीं कि कंपनी ज़बरदस्त होगा। देखिए आपके सामने प्रूफ है कंपनी किस तरीके से 10 सालों तक परफॉर्मेंस दिया। देखिए आप एक साल के लिए निवेश कर, कर रहे हैं तो ठीक ठाक है, चलो आपको तो रिटर्न मिल गया, आपका फंड डबल हो गया। मगर आप लॉन्ग टर्म निवेशक है तो आपके लिए ये चीज़ सोचना चाहिए कि मैं इस कंपनी के ऊपर निवेश करूँ कि नहीं करूँ। तो उसी के बारे में पूरा डिटेल्स एक एक करके मैं दिखा देता हूँ। तो चलो यहाँ पे डिटेल्स पे ऊपर आ चुका हूँ। सबसे पहली बात, कंपनी TV 18 broadcast limited है और कंपनी की देखिए 10,900 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन, तो एक स्मॉल कैप टाइप कंपनी आप बोल सकते हैं। इतना छोटा कंपनी तो वोलाटिलिटी ज़्यादा तो होगा ही होगा। उसके बाद देखिए कंपनी का करंट प्राइस देखिए 63 है, कंपनी का पी ए रेशियो 25 है, कंपनी का जो पी ए रेशियो है वो 18 है और ये सारे के सारे डेटा मैं स्कैनर के साइट के ऊपर से दिखा चुका हूँ। तो यहाँ पे कंपनी आप देख सकते हैं इंडस्ट्रीज पी रेशियो 35 है, जिसका इंडस्ट्रीज पी रेशियो 35 है उसका पी रेशियो 18 है, मगर कंपनी किस, आप एक बार सोच लीजिए कंपनी किस तरीके से खराब परफॉर्मेंस कर रहा है। तो कंपनी का return of equity, return of equity 14% है, सॉरी रिटर्न ऑफ इक्विटी 11% है, रिटर्न ऑफ इक्विटी करीबन 15% तक है। कंपनी का फेस वैल्यू जो है वो 2 रुपया है, मतलब कंपनी स्प्लिट भी कर चुके हैं। उसके बाद कंपनी का जो एनुअल इनकम है खराब नहीं है, 456 करोड़। कंपनी का डेप्थ जो है वो 773 करोड़, इसका मतलब कंपनी का डेप्थ ऑफ इक्विटी है 0.17%। कंपनी का प्रोमोटर के पास देखिए ज़बरदस्त होल्डिंग है, 60% तक होल्डिंग है और प्रोमोटर कोई भी शेयर यहाँ पे गिरवी नहीं रखा है। ईपीएस के बारे में बात करूँ तो अर्निंग पर शेयर 3.54% है और कंपनी का देखिए फ्री कैश फ्लो जो है वो 1238 करोड़ है। तो आप इस कंपनी को डेट फ्री कंसीडर कर सकते हैं क्योंकि इसका एनुअल इनकम और इसका जो फ्री कैश फ्लो है, हाथ में जो कैश है, उसके हिसाब से कंपनी को आप डेट फ्री कंसीडर कर सकते हैं। क्योंकि यहाँ पे देखिए खुद देख लीजिए कंपनी हैज़ रिड्यूस डेप्ट, तो रिड्यूस डेप्ट को रिड्यूस कर रहे हैं, बहुत अच्छा खासा रिड्यूस कर रहे हैं। कंपनी का सेल्स ग्रोथ ठीक दिखा रहा है, सी ए परसेंटेज भी ठीक दिखा रहा है पाँच साल में। तो कुछ नेगेटिविटी भी है, वो देखिए टैक्स रेट बहुत सेम लो है और उसके बाद कंपनी इक्विटीज धीरे धीरे कम होता जा रहा है और एक चीज़ कंपनी का लाइबिलिटी बढ़ते जा रहा है। तो इस चीज़ को भी आपको ध्यान रखना होगा। और हाँ, यहाँ पे एक चीज़ आपको दिखाना था जो चीज़ मैं भूल गया, कंपनी का डिविडेंड। देखिए जो कंपनी डिविडेंड नहीं दे रहा है मतलब उस कंपनी में कुछ तो नेगेटिविटी होगा, मतलब उस तरीके से प्रॉफिट नहीं हो रहा है तो इसलिए डिविडेंड नहीं दे रहा है। इसका मतलब ये नहीं कि कंपनी खराब हो गया। देखिए आप कहेंगे डीमार्ट जो एवेन्यू सुपरमार्ट है वो भी डिविडेंड नहीं देता, तो इसका मतलब क्या है, डीमार्ट क्या खराब हो गया, कंपनी क्या खराब हो गया? एकदम नहीं, कंपनी ज़बरदस्त है। तो सेम टू सेम डिविडेंड नहीं दिया, इसी बात को आपको दिखाना था। देखिए कंपनी इंटरटेनमेंट के सेगमेंट से बिलोंग करते हैं, सेक्टर से बिलोंग करते हैं, तो उनमें से देखा जाए तो जी एंटरटेनमेंट नंबर वन पोजीशन में है। उसके बाद सन टीवी, जो सन टीवी नेटवर्क भी नंबर टू पोजीशन में है। उसके बाद TV eighteen broadcast number three position में है। उसका मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से कंपनी पोजीशन बना रहा है। तो कंपनी कोई ख़राब नहीं है, कंपनी का परफॉर्मेंस थोड़ा सा ख़राब हुआ है। ठीक है, अब क्वार्टर बेसिस कंपनी का रिजल्ट देखेंगे तो देखिए हर क्वार्टर में कंपनी प्रॉफिट किया, बीच में तो सिर्फ एक करोड़ का प्रॉफिट किया था, फिर भी देखिए प्रॉफिट तो हुआ। तो साल भर की परफॉर्मेंस देखेंगे तो आपको कुछ नज़रिया चेंज देखने को मिलेगा। पहले तो 110 करोड़, 17 करोड़, 74 करोड़, 25 करोड़ का लॉस होते थे। अभी देखा जाए कंपनी करीबन करीबन प्रॉफिट में आ चुके हैं, 600 करोड़ तक कंपनी पहुंच चुके हैं। तो फिलहाल के लिए कंपनी धीरे धीरे खुद को परफॉर्मेंस अच्छा खासा कर रहा है। फिर भी मैं कंपनी का देखिए सेल्स ग्रोथ ज़बरदस्त है, प्रॉफिट ग्रोथ भी ज़बरदस्त है, रिटर्न ऑफ इक्विटी भी पॉजिटिव है। और आपको किस तरीके से रिटर्न दिया वो भी आप देखना चाहिए। 10 साल में आपको 9% तक रिटर्न, 5 साल में 11%, 3 साल में 27% और एक साल में 100% से भी ज़्यादा। तो मतलब कंपनी आपको अच्छा खासा रिटर्न दे रहा है, अच्छा खासा ज़बरदस्त परफॉर्मेंस कर रहा है। तो कंपनी का रिजर्व देखिए, पहले 133 करोड़ था, अभी 4000 करोड़ पहुंच चुके हैं। कंपनी का जो कर्जा है वो पहले ही बता चुका हूँ, 472 करोड़ था, अभी 773 करोड़। अभी देखना बाकी है कंपनी के ऊपर आ, किसके पास कितना हिस्सेदारी है। तो आप इस चीज़ को जरूर ध्यान में रखना होगा। देखिए मैं इस चीज़ को बार-बार फॉलो करता हूँ। अगर इंस्टीट्यूशन ज़्यादा निवेश कर रहे हैं मतलब उस कंपनी के ऊपर आप लॉन्ग टर्म खेल सकते हैं। थोड़ा सा पेशेंस के साथ वो चीज़ समझ लीजिए, क्योंकि देखिए इंस्टीट्यूशन जिस कंपनी में नहीं है उसका मतलब उस कंपनी के ऊपर कुछ भी प्रॉब्लम्स फ्यूचर में आ सकते हैं, क्योंकि इंस्टीट्यूशन को ज़्यादा पता चलता है कंपनीज के बारे में। आप और मैं उतना रिसर्च नहीं कर पाता जो रिसर्च इंस्टीट्यूशन करते हैं, क्योंकि उसको करोड़ों का पैसा लगाया जाता है, हम लोग उतना पैसा नहीं लगाते हैं। तो देखिए प्रोमोटर के पास कितना है, सिक्सटी परसेंट, एफ I के पास कितना है, चौदह परसेंट, डी एस के पास कितना है, मात्र पॉइंट वन नाइन परसेंट, मतलब इंस्टीट्यूशन के पास ना के बराबर है। और सबसे ज़्यादा हिस्सेदारी किसके है, पब्लिक के पास। उसके पास रहेगा ही, क्योंकि उस वो देख चुके हैं एक साल के अंदर उसका फंड दो गुना हो गया, तो वो तो इस टाइप कंपनी में निवेश करेगा ही। साथ ही साथ कंपनी एक PENNY STOCK भी है, तो इसके ऊपर भी वो ध्यान रखा है। तो मेरे हिसाब से आप उस तरीके से रिटेल निवेशक नहीं बन, मत बनिए जो ज़्यादातर पैसा लेके ज़्यादातर रिस्क लेकर काम करते हैं। तो आपको रिस्क भी स्टॉक चाहिए, तो मैं कहूँगा इस टाइप स्टॉक से आप दूरी रहिए। मैं तो इस टाइप स्टॉक में स्टॉक के ऊपर निवेश नहीं करता हूँ। बहुत सारे दोस्तों ने कमेंट किया तो इसलिए इसके ऊपर मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो आशा करता हूँ सारी जानकारी आपको मिल चुका है। तो मेरे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मिलते हैं नेक्स्ट स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।